हरे क्रिश्णा मा यूट्यूव फैमिली कैसे आप से भी लोग आई होप आप से भी लोग बहुत अच्छे होंगे और मेरे व्लोग्स को इंजॉय कर रहे होंगे तो आज मैं फिर से एक नई वीडियो लेके आ गई हूँ यह दिन है जिस दिन मैं सबसे पहले स्कॉन जा रही हूँ सुबह सुबह बहुत चल्दी उठके सब काम करके मुझे मंदिर जाना है सबसे पहले स्कॉन टैंपल उसके बाद मैं जाओंगी टौक्यो स्काइट्री देखने जिसका प्लैन था हमारा दो पैर का सबसे पहले कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्स्राइब कर देना और आपने को कमेंट सेक्षिन में किस टाइब की वीडियो चाहते हो वह भी बता सकते हो जापान के बारे में सो आज का टोपिक है टोक्यो स्काइच जो कि मैं पहुंच चुकी और बहुत सुंदर था मैट्र स्टेशन भी इतना ज्यादा बहुत ज्यादा भीड भी थी यहां पर आप देख सकते हो एंड जो ये एंट्री थी इसके उपर जो समान जो बिकने वाला होता है उनकी छोटी अनद यह जैसे आप सभी को पता है कि क्रिश्मस बहुत पास आने वाला है और जपान पूरा जपान पूरा टोक्यो क्रिस्मस की तयोरेों में लगा हुआ है इंट यह ट्री है गाई थि मैं में ट्री था और जबहुत ज़्यादा लाइट से और बहुत सुंदर बनाए जब उन सभी को light से बहुत सजाया गया है ये view है उपर जाने के बाद जो mall है उसके fourth floor से start होता है उपर जाने के बाद ये view आ रहा है Tokyo Skytree का इसके आसपास भी ये सभी कुछ बहुत सजावत की हुई थी जो कि अगर रात होती तो और भी ज़्यादा सुन्दर लगता और इसके आसपास भी जो Merry Christmas है उसके बहुत ज़्यादा सजावत हुई है तो मैंने भी यहाँ पर वीडियो बनाई और बहुत ही अच्छी feeling आ रही थी यहाँ पर music बज रहा था और सभी लोग enjoy कर रहे थे और जैसे कि आप देख सकते हो मौसम भी ठीक ठीक था तो भीड भी ज़्यादा थी एंड सेटरडे का दिन था तो उसे वज़े से भी भीड ज़्यादा थी उसके बाद हम 11 बच गय थे एंड मैं टिकट की लाइन में खड़ी होगी थी लाइन में हो ज़्यादा भी time लगा उसके पहले के जो सारे slots थे वो filled थे sold out हो चुके थे already so अब मेरे पस बहुत ज़्यादा time था और अब क्या करें सो उसके बाद हम मैं गई एक cafe में और वहाँ पे हमने coffee ठोड़ा कुछ खाया एंड वहीं पे बैटके हमने बहुत सारी बाते करी and wait किया तीन बचने का मैं सुगर की coffee पी है यह बहुत ज़्यादा मुझे कड़वी लग रही थी मुझे नहीं पता Japanese लोग कैसे पी लेते इतनी ज्यादा coffee bean only coffee beans वाली coffee इतनी ज्यादा कड़वी होती है मैंने पहली बार पी और इस इतनी कड़वी को पीने के बार ऐसा लग रहा था कि आस तो सारा सु चाहम से तो नहीं हो पाएगा इतना मीठा खाने वाले लोग इतनी कड़वी कैसे पी पाएंगे नहीं तो गाइस अब हमारा स्काइची जाने का टाइम हो गया है हमने 11 बजे किकट ली थी अब हमें 15 बजे क्योंकि हमें सबसे उपर जाना था तो उसमें मतलब तीन बजे का ही था कि मजब उसके पहले की बुकिंग्स नहीं थी सारी सॉल्ड आउट होचके दे तब तीन बज गए हैं बहुत देर वेट करने के बाद खाने पीने के बाद अब हम स्काइची जा रहे हैं उपर एंड छलो आपको दिखाते हैं जपान की सुन्दर तक कैसे तो कि अच्छा रहे हैं तो कि यहां से कुछ ऐसा दिख रहा था एंड यहां से कुछ ऐसा दिख रहा था जैसे कि आपको पता है कि पास में ही जपान के हर कोने में सी है तो सी भी बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा था और उसका जो व्यू था वो भी बहुत सुन्दर लग रहा था मैं भी हापे फोटो प्लेक करवाने जाओंगी ताकि मेरी याद बनी रहे टोक्या स्काइट स आने की अबी हम उपर और उपर जाएंगे क्योंकि हमने डवल कॉम्बो लिये है मतलब जो उपर वाली जो टॉम्बो गैलरी है उसको भी हम देखने जाएंगे इसके और उपर है तो बहुत अच्छा रग रहा है जब मेरी टरन है यहाँ पर फोटो क्लिक करवाने की और मैं इसमें एक स्कैनर भी होता है जिसे आप फोटो को स्कैन भी कर सकते हो के लिए वो फोटो ली अपना दिल रखके और यहाँ पर बहुत सारे स्पोर्स थे फोटो खीचने के लिए बहुत सुन्दर सुन्दर स्पोर्स बना रखके थे और उसके बाद हमें जाना है टोमबो गैलरी जो की यहां से हमें एक और एलेवेटर लेके जाएगा जो की इसका व्यू था ये और यहां पर हम पहुंच चुके यहां पर भी फोटो सेशन के लिए एक और लॉंच था जिसमें हम बहुत अच्छी फोटो क्लिक करवा सकते है सो वहां पे भी मैंने फोटो कलिक करवाई बट जशन भई बहूँ लिए रहीं लेकिन स्मॉल साइज में हमें मिल गई स्मॉल साइज में हम ले सकते थे चेम की उसके ऊपर 450 के अराउंड था 450-500 मीटर उपर से था जो टॉंबो गैलरी था एंड ये कुछ ऐसा व्यू दिख रहा था पूरा हम मैं हापे बैट के देख रही थी कि यह हापे है यह हापे है सब कुछ मैं रिकोगनाइस कर रही थी एंड जो संसेट व्यू था वो कुछ ऐसा था अगर बह बहुत अच्छा आ रहा था एंड मांट विजी तो वैसे भी मेरी कंपनी के बाहर से दिखता ही है बहुत सुंदर व्यू आता है वहां से भी तो मैं वहां से देख लेती हूं एंड ये ग्लास वॉल भी थी जहांके जहां पर चोटी-चोटी बच्चे बहुत इंजॉय कर र आपको आपको जो व्यू है वह बहुत अच्छा लगाओगा भी मैं भार से दिखाऊंगे आपको हर जगे बहुत ज़्यादा डेकोरेशन कर रखी थी क्योंकि क्रिस्मस टाइम है एंड विंटर टाइम है स्नोफोल भी होगा तो उसके लिए सब मैं तो बहुत ज़्यादा इस बार एंड अभी मैं आपको व्यू दिखाऊंगी स्काइट्री का जो संसेट का व्यू है वो कितना अच्छा आता है नीचे से एंड बहुत ही जादा सुन्दर लगता है एंड आई होप आपको यह जो व्लोग है यह अच्छा लगा होगा तो यह है व्यू आप देखो जो अभी स्काइट्री दिखेगा एंड बहुत जादा इसमें लाइटिंग कलरिंग हो रही थी एंड दूर से भी देखतें बहुत जादा सुन्दर लगता इतने पांस से देखने के पाद तो बहुत ज्यादा बड़ा लग था एंड फरस्टाइम था इतनी हाइट के ऊपर मुझे बहुत अच्छा लगा अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे को वीडियो को लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना चैनल को आप मेरे को सजेस्ट कर सकते हो नेक्स नाइ मैं कहां चाहूं क्योंकि मैं वन मन्थ में एक ट्रिप जरूर लेती हूँ दो ट्रिप भी ले लेती हूँ लेकिन एक जरूर लेती हूँ कही न कहीं घूमने के लिए क्योंकि मैं एक्स्प्लोर भी करना चाहती हूँ सारी चीजों को और नेक्स्ट मैं देख रही हूँ कोई म्यूजियम या फिर कोई जैपनिस मंदिश जाने के लिए सो थैंक्यू बाइ बाइ और फिर एक नहीं वीडियो के साथ आपको मिलूँगी तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखना हरे कृष्णा